नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था कि सर आप मैथ्स की क्लास एट की वीडियो बनाइए। तो आइए आज मैं class eight NCERT math का अभ्यास टू सी कराऊंगा। टू ए और टू बी मैंने करा रखा है, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। तो आज मैं आपको अभ्यास टू सी सॉल्व कराऊंगा। देखिए, पहला प्रश्न दिया हुआ है कि भाग विधि से निम्नांकित के वर्गमूल ज्ञात कीजिए। इससे पहले मैं गुणनखंड विधि से वर्गमूल निकालना सिखा दिया हूँ, तो आज मैं भाग विधि से वर्गमूल निकालना सिखाऊंगा। तो आइए, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ देखो दोस्तों, इस प्रश्न को सॉल्व करने से पहले आपको एक से लेकर दस तक आपको स्क्वायर पता रहना चाहिए, ठीक है। एक से लेकर अगर दस तक आपको स्क्वायर पता है तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही जल्दी लगा सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम लोग पहला प्रश्न लेते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है फोर फोर एट नाइन। तो यहाँ पे हम लोग फोर फोर एट नाइन लिखते हैं, एट नाइन, ठीक है। अब इसका आपको भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो आप सबसे पहले इसका जोड़ा बनाएंगे, दो दो का जोड़ा, क्योंकि हमको वर्ग निकालना है। ध्यान दीजिएगा, ये वर्ग हम लोग निकाल रहे हैं तो दो का जोड़ा बनेगा इसमें। कितने का जोड़ा? दो का जोड़ा बनाएंगे आप। पीछे से ये देखिए, ये एक जोड़ा बन गया और एक जोड़ा ये बन गया, ठीक है। अब एक लाइन खींचिए आप इस तरह से, ठीक है। अब देखिए, आप किसी भी नंबर को यहाँ रखेंगे, वही नंबर यहाँ रहना चाहिए और वही नंबर यहाँ रहना चाहिए। यहाँ पे जो आएगा वो भागफल रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऐसा नंबर लिखिए, यहाँ भी ऐसा नंबर सेम टू सेम यहाँ नंबर होना चाहिए, ताकि इसको गुणा करने पर ये नंबर आ जाए या फिर इससे कम रहे, अधिक न जाए। इस चौवालीस को हम लोग देखेंगे तो ये किसके स्क्वायर के आसपास आ रहा है बताइए। तो उनचास के आसपास आ रहा है और छत्तीस के आसपास आ रहा है। लेकिन हम लोग देखिए, अगर सात का स्क्वायर यहाँ पे लेंगे तो उनचास हो जाएगा, तो उनचास हम लोग को नहीं रखना है, क्योंकि उनचास तो चौवालीस से अधिक होता है, हम लोग को कम रखना है, यानी छत्तीस वाला रखना है। तो आपको छः रखना है। देखिए, क्योंकि छत्तीस है यहाँ पे, तो छः अगर यहाँ पे रखते हैं, यहाँ पे रखते हैं तो छः छः का गुणा करेंगे तो छत्तीस आएगा, है ना। और चौवालीस से ये कम भी है। उनचास रख देंगे, अगर सात यहाँ पे रखते हैं आप तो सात अधिक हो जाएगा, इसीलिए हम लोग को छः ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक छः रखिए, एक यहाँ पे भी वही वाला छः सेम टू सेम, और सेम टू सेम यहाँ पे भी छः, यानी तीन नंबर एक साथ रहेगा, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ। अब इन दोनों का आप गुणा कीजिए तो आपको पता है कि छः का छत्तीस होता है, छत्तीस यहाँ पे लिख दीजिए। अब इसको आप माइनस कर दीजिए तो चार में से छः नहीं जाएगा, इससे हासिल लेगा तो चौदह में से छः घटाएंगे तो बचेगा आठ। अब ये तीन बचा, तीन में तीन गया जीरो, ठीक है। अब जो बचा है यहाँ पे उतार दीजिए। ध्यान दीजिएगा कि ये दोनों नंबर आपको उतारना है, एक जोड़ा एक साथ उतरेगा, समझ रहे हैं ना, एक जोड़ा एक साथ उतरेगा। अब इस दोनों को जोड़ दीजिए आप, छः और छः कितना होता है, बारह, ये रहा बारह। जी देखिए यहाँ पे लिखना होगा तो इन लोगों का गुणा करेंगे और जब यहाँ नीचे लिखना होगा तो इन लोग को जोड़ेंगे। अब देखिए अब कोई भी नंबर यहाँ लिखिए, वही नंबर यहाँ भी होना चाहिए, वही नंबर यहाँ भी होना चाहिए, समझ रहे हैं ना। तो एक ऐसा नंबर यहाँ पे लिखिए कि इन दोनों को, इन, इन तीनों को इससे गुणा करें तो ये आ जाना चाहिए। देखिए तो नौ किसके लास्ट में आता है, देखिए नौ किसके लास्ट में आता है, वर्ग में देखिए आप नौ किसके लास्ट में आता है, तो एक नौ यहाँ आ रहा है और एक नौ यहाँ आ रहा है, ठीक है। तो एक बार आप तीन रख के देख लीजिए, एक बार आप सात रख के देख लीजिए कि अगर यहाँ पे तीन तीन रखेंगे, देखिए तो आप गुणा कीजिए, तो मान लीजिए यहाँ पे बारह तो पहले से था, अब तीन यहाँ रखते हैं तो वही तीन नीचे भी रखना होगा। अब इन लोगों को गुणा कीजिए, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो तीन तरीके नौ और तीन दूनी छः और तीन एकम तीन, देखिए ये छोटा पड़ गया है ना, तो ये इसका मतलब तीन ये वाला नहीं होगा, तो हम लोग को सात रखना पड़ेगा क्योंकि सात के अंतिम में भी उनचास आ रहा है, यानी कि नौ आ रहा है ना, तो सात देखिए अब बारह है यहाँ पे, बारह है ना, अब यहाँ पे नंबर रखना है, इसका मतलब सात रखिए क्योंकि तीन तो नहीं हो पाएगा, सात रख के दीजिए, सात यहाँ पे सात यहाँ पे, ठीक है। तो सात सत्ते कितना होता है उनचास, हासिल चार, सात दूनी चौदह, चौदह और चार कितना होता है अट्ठारह, अठारह के आठ हासिल एक, और सात एकम सात और एक हासिल आठ, देखिए आठ सौ नवासी आ गया ना। तो आप यहाँ पे सात रखेंगे और यहाँ पे भी सात रखेंगे, और जब इन लोग को गुणा करेंगे तो इतना तो आ ही जा रहा है, तो आठ आठ नौ ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब घटाएंगे तो जीरो आएगा ना, तो यहाँ पे भी एक सात आप रख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो आया आपका यही आपका भागफल है, तो आपका आंसर कितना आएगा सिक्सटी सेवन यानी सड़सठ, है ना। तो आपको लिखना होगा तो ऐसे लिखिएगा कि चौवालीस और नवासी, चौवालीस और नवासी का जब हम लोग वर्गमूल निकाले हैं तो सड़सठ आया है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ कि ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। देखिए तो आपको अगर ये इस संख्या का आपको वर्ग पता है तो आप इस क्वेश्चन को बहुत जल्दी लगा सकते हैं, नहीं तो आपको मल्टीप्लाई कर करके कर करके देखना होगा, ठीक है, और बहुत ही समय लगेगा। आइए दूसरा प्रश्न देखिए क्या है। दूसरा प्रश्न है सत्ताईस दो सौ पच्चीस। अब इसको लिखते हैं, देखिए सत्ताईस दो सौ पच्चीस, ठीक है। जोड़ा बनाइए पीछे से, देखिए एक जोड़ा ये बन गया, एक जोड़ा ये बन गया, अब ये बच गया तो इसको छोड़ दीजिए। जोड़ा यहाँ से बनता है तो जोड़ा बन गया यहाँ पे, यहाँ पे बन गया तो ये बच गया, इसको छोड़ देंगे। अब एक लाइन खींचिए, ठीक है। अब आपको बताए हैं कि जो नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ, है ना। देखिए अब ये देखिए ये दो का जोड़ा नहीं बन रहा तो इसको एक ही का जोड़ा बना लीजिए, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे दो किसके लास्ट में आता है, दो किसके वर्ग के पास आता है। देखिए अगर इसको हम लेते हैं, देखिए तो एक का स्क्वायर करेंगे तो एक आता है और दो का स्क्वायर करेंगे तो चार आ जाएगा। तो ये दो वाला हम लोग को नहीं रखना है, हम लोग को एक वाला रखना है, कम वाला, अधिक वाला नहीं। तो यहाँ पे देखिए एक रख लेते हैं, यहाँ भी एक रख लेते हैं, अब इन, अब यहाँ पे भी एक रख लेते हैं। इन दोनों का गुणा करेंगे तो एक कम एक आता है, है ना। अब देखिए इसको घटा दीजिए तो दो में से एक गया एक। अब इस दो नंबर को उतारिए, ये सात और दो, ठीक है। अब देखिए इन दोनों को अब दो जोड़ दीजिए तो एक का एक होता है दो। अब यहाँ पे ऐसा क्या नंबर रखिए, यहाँ पे ऐसा क्या नंबर रखिए कि दोनों को गुणा करने पर इतना आ जाए या फिर इससे कम आ जाए, अधिक नहीं कम ना। देखिए तो वही नंबर यहाँ पे भी होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या नंबर रखें बताइए, कोई एक सौ बहत्तर लेकर के आना है तो इस दो में, इस दो में ऐसा क्या नंबर यहाँ और यहाँ लिखे कि इन दोनों का गुणा करें तो एक सौ बहत्तर के करीब पहुँच जाए। तो आप छः रख सकते हैं। तो छः का गुणा करेंगे तो छः छः के छत्तीस हासिल तीन और छः दूनी बारह, बारह तीन पंद्रह होता है, एक सौ छप्पन है ना। तो एक सौ छप्पन आ गया। अब एक बार सात का गुणा करके देख लेते हैं कि अगर सात सात रहेगा तो कितना आएगा, सात सत्ते उनचास हासिल चार और सात दूनी चौदह, चौदह चौदह चार अट्ठारह होता है, एक सौ नवासी। तो ये अधिक हो गया तो इसको नहीं लेंगे, इसको लेंगे। तो छः यहाँ रखिए, छः यहाँ रखिए और वही छः यहाँ भी रखिए, ठीक है। तो इसको गुणा कर रहे हैं तो कितना आ रहा है देखिए एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन यहाँ पे रख दीजिए, ठीक है। अब इसको आप घटा लीजिए, यहाँ से कहीं हासिल लेगा, बारह में से छः गया, छः बचेगा, यहाँ बचेगा आपका छः, छः में से पाँच गया एक, ठीक है। अब देखिए सोलह बच गया, अब यहाँ से आपको पच्चीस उठाना है तो यह रहा पच्चीस, क्योंकि पच्चीस उतरेगा ना। अब इन लोग को जोड़ दीजिए तो छब्बीस और छः कितना होता है तो छः छः बारह के दो हासिल एक और यहाँ पे हो गया तीन। अब यहाँ पे ऐसा क्या नंबर रखिए यहाँ पे कि इसके करीब पहुँच जाए, ठीक है ना। तो देखिए पाँच किसके लास्ट में आ रहा है, तो एक ही नंबर है, एक ही नंबर है जो पाँच पाँच के लास्ट में आता है, है ना। इस पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आता है, यानी कि लास्ट में कितना आ रहा है पाँच, और यहाँ भी कितना है पाँच, तो यानी कि यहाँ पाँच रख के आप देखिए, तो पाँच रख के देखेंगे तो इन लोग का गुणा कर लीजिए सबसे पहले आप, ये रहा पाँच, पचास पच्चीस के पाँच हासिल दो, और पाँच दूनी दस, दस दो बारह के दो हासिल एक, और पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह एक हासिल सोलह हो गया, सोलह सौ पच्चीस आ गया। तो इसका मतलब पाँच हमारा परफेक्ट है, तो सोलह सौ पच्चीस यहाँ पे आप रख लीजिए। अब इसको घटाएंगे तो जीरो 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 आएगा। अब यहाँ भी पाँच रख लीजिए, इसका मतलब इसका आंसर कितना हो जाएगा, तो दो सात दो पाँच का वर्गमूल आएगा आपका एक सौ पैंसठ, यही आपका आंसर हो जाएगा।